मौसम बदल रहा है एर ये ग्रिश्म रितु से शरद रितु में परवेश कर रहा है ऐसे में सर्सों की बुआई का उचित समय आ गया है ये बुआई 10 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के बीच में की जा सकती है तेल में वसा अमलों का अनुपात एवं खली में ग्लुकोसिनलेट की मातरा सर्सों की गुनवक्ता को निधारित करते हैं सर्सों के तेल में अधिक एरुसिक ऐसे डोने की वज़े से ये हर्देर रोगों की संभावना को बढ़ा देता है भारतिय करिशी अनुन संदान संस्थान ने इसी वज़े से ऐसी नो परजातियों का विकास किया है जिन में एरुसिक अमल की मातरा कम होती है और ये खाने के लिए बहतरीन तेल बन जाता है पूसा करिश्मा बारत की ऐसी पहली परजाती है जिसमें अरुसिक अमल की मात्रा दो परतिशत से कम है इसके बाद कुछ और परजातियां जैसे कि पूसा सर्सों 21, पूसा सर्सों 22, पूसा सर्सों 24 और पूसा सर्सों 29 कानमोदन भी किया गया ये सबी परजातियां पकने में लंबा समय लेती हैं और इन परजातियों का कद काफी लंबा होता है पूसा सर्सों तीस एक पहली ऐसी परजाती है जिसका दाना बहुत ही मोटा है और ये समय से पक जाती है इस परजाती में कम रुषिक होने के साथ जाथ शाथ इसकी पैदावार करीब करीब 30-35 परती एक्टेयर ली जा सकती है पिछले साल एक नई परजाती कानुमूधन किया गया इस परजाती को पूसा सर 32 का नाम दिया गया है ये परजाती करीब 140 से 45 दिन में पक कर तियार हो जाती है और इसकी पैदावार करीब करीब 32 से 35 कुटल परती हेक्टेर ली जा सकती है खली में गलूकोसिनोलेट्स की मातरा अधिक होने की वज़े से पॉल्टरी पक्सियों में घेंगा रोग होने के संभावनाई रहती हैं इसी को देखते हुए भारतिय क्रीशी अनुटरंदान संस्तान नई दिल्ली द्वारा दो ऐसी परजातियों का विकास किया गया जिनमें गलूकोसिनोलेट्स की मातरा 30 पीपियम से कम और एरोसिक एसिड दो परतीशत से कम किया गया ऐसी परजातियों को डवल जीरो परजातियां के नाम से जाना जाता है देश की पहली डवल जीरो परजाती का नाम है उसा डवल जीरो सर्सों 31 ये परजाती करीब करीब 144 से 145 दिन में पकर त्यार हो जाती है और इसकी पैदावार करीब करीब 28 से 32 कोईटल परती हेक्टर ली जा सकती है इसी वर्ट से एक नई परजाती जिसे पूसा डवल जीरो सर्दिया गया है उसकी पहचान की गई है और ये परजाती करीब करीब 140 दिन में पकर त्यार हो जाती है और इसकी उत्पादक्ता 32 से 34 कुईंटल परती एक्टर ली जा सकती है इसके अलावा बारतिय क्रिशी अनुसंदान संस्थान नई दिली द्वारा अनेकों सामाने गुनवक्ता वाली परजातियों का विकास किया गया है इन में परमुक परजातिया हैं पूसा बोल्ड, पूसा जगनात, पूसा जैकिसान और पूसा वीजए पूसा वीजए इन सभी परजातियों में नविंतम परजाती है ये परजाती 145 दिन में पक कर त्यार हो जाती है, इस परजाती के दाने बहुत ही मोटे हैं और इस से किसान भाई 32-36 कोईटल परती एक्टेर पैदावार ले सकते हैं किसान भाई ध्यान दें कि इन सभी परजातीयों का दीज भरोस एवन स्रोच से लें एवन इसकी बुआई 10-30 अक्टू भर के बीच में करें